पूर्दात की बीडित ने कोदवाली सेक्टर उचालीश में शिकायत की लेकिन घटना के 12 दीन बाद भी पुलिस ने अफाया धर्ज नहीं की हाला कि पुरी घटना CCTV केमरे में कैद है और उसे भी सबूत के तोर पर पुलिस को दिया गया है सेसी टीवी कैमरे में कैद दिन दाड़ चोरी की पुरी वारदात में साब दिख रहा है कि संगीता चोधरी के घट से आनने और जाने के पहले चोर ने रेकी की थी और फिर संगीता जब अपने बच्चों के स्कूल चले निकले गई तो भात लगाया बेठा चोर संगीता के कमरे में पहुचा इस दोरान आसपास के घरों के दर्वाजों को भी चेक किया फिर दर्वाजे का ताला तोड कर नग दी और जेवर पर हाथ साफ कर दिया या मेंटनेंस इंजिनियर आशुतोस चोधरी का घर है बीज़ास फरवरी को आशुतोस चोधरी अपने काम पर गए थे उसी दिन दो पर करीब साड़े बारा बज़े आशुतोस चोधरी की पतनी संगीता चोधरी बच्चों को लेने स्कूल गई थी उसी दोरार घात लगाई चोरों ने ताला तोड कर उनके घर में रखी 50,000 रुपिय की नगदी और पास तोले सोने के जिवर पर हाथ साफ कर दिया घर में दिन दाड़े हुई चोरी की जवारदात की शिकायत आसुतोस चोधरी ने घटना वाले दिन ही यानि 20 फरवरी को ही कोतवाली सेप्टर 49 में की सबूत के तोर पर उनोंने सीसी टीवी कैमरी की फुटेज भी पुलिस को सोपी लेकिन 12 दीन बीच जाने के बाद भी पुलिस ने फायार दर्ज नहीं की चोगी प्रवारी के मताविक वो अभी भी फुटेज की जार्ज कर रहे हैं जबकि स्बी सीटी सुधा सिंग नहीं कारपला जाड़ लिया क्यों निक क्म भी प्रवी की पुलिस नहीं क्या घज स्टिमित में भी खार्फ टार्फ बढ दाए्ट आए अप्रफ जो अप्रफ याउम में अजय है झाल झाल झाल